मुझे और मेरे बच्चों को स्वीट डिश बहुत ही पसंद है। I think आप सबको भी स्वीट खाना बहुत ही अच्छा लगता होगा। लेकिन उसे बनाने की प्रोसेस थोड़ी सी लंबी हो जाती है, इसीलिए हम आलस खा जाते हैं और इसे नहीं बनाते हैं। लेकिन आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो फटाफट से बन जाएगी, उसे बनाने में भी आपको मज़ा आएगा और खाने में भी। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक नॉन स्टिक पैन और गैस की फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। गैस की फ्लेम यहाँ पे हमें लो रखनी है और अब इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच घी। घी थोड़ा सा मेल्ट हो जाए, फिर उसके अंदर ऐड करेंगे काजू बादाम। यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम लिए हैं। इसकी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। दो से तीन मिनट में हमारे काजू बादाम अच्छे से सिक जाएँगे। और ये देखिए, काजू बादाम हमारे रेडी हो चुके हैं। और अब इसे निकाल लेते हैं कटोरी में। और अब इसी पैन के अंदर हम लेंगे दूध। तो यहाँ पे दूध हमने ले लिया है 500 सौ और इसे भी हम गर्म कर लेंगे। दूध को हम पहले एकदम हाई फ्लेम पे गर्म कर लेंगे, जब तक कि इसके अंदर एक उबाल ना आ जाए। दूध के अंदर अच्छा खासा उबाल आ जाए, फिर उसके अंदर ऐड कर देंगे एक चुटकी भर के केसर। केसर डालने से इसका टेस्ट तो बढ़िया आएगा ही, लेकिन इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो अगर आपके पास केसर है तो ज़रूर डालें। तो चलिए अब इस पैन को हम शिफ्ट कर देते हैं दूसरे वाले गैस के ऊपर। और इस वाले गैस के ऊपर मैंने चढ़ा दिया है एक तवा। तवा को मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है और मैं लेके आ गई हूँ ब्रेड। कल मैंने सैंडविच बनाई थी तो ब्रेड बच गई थी तो मैंने सोचा कि इसी का आज यूज़ करके अच्छी सी एक स्वीट डिश बना लेते हैं। तो ब्रेड का भी यूज़ हो जाएगा और अच्छी सी स्वीट डिश भी बन जाएगी। तो सबसे पहले हम ब्रेड की साइड्स को हटा देंगे, क्योंकि ये साइड्स खाने में आती है तो अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि ये थोड़ी सी हार्ड होती है। तो इसे हमें हटाना होगा, लेकिन इसको हम फेंक नहीं देंगे, इससे हम ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट रेसिपी में इसका हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे ब्रेड की साइड्स को मैंने हटा लिया है और इस तरह ब्रेड को हम स्क्वायर पीसेस में कट कर लेंगे। तो जितनी भी ब्रेड हमें चाहिए उतनी ब्रेड को हम इस तरह रेडी कर लेंगे। बीच बीच में हम दूध को भी देखते रहेंगे, जिसे हमने साइड में उबलने के लिए छोड़ दिया है। गैस की फ्लेम यहाँ पे हमने एकदम लो रखी है, क्योंकि दूध उबल के बाहर ना आ जाए और इसे एकदम लो फ्लेम में हमें पकाने के लिए छोड़ देना है, क्योंकि दूध जितना पकेगा उतना गाढ़ा होगा और ये हमारी जो रेसिपी है वो बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए यहाँ पे ब्रेड भी कट हो चुकी है और इसे हम सेक लेंगे। तो तवे पर मैंने थोड़ा सा घी लगाया है और ये ब्रेड को हमें एकदम लो फ्लेम पे दोनों तरफ़ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है। यहाँ पे हमें इसे फ्राई नहीं करना है थोड़ा थोड़ा घी लगा के इसे हम एकदम लो फ्लेम पे अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए ब्रेड भी हमारी सीख गई है। ब्रेड को हमें एकदम क्रिस्पी होने तक सेकना है और फ्लेम हमें एकदम लो रखनी है। फ्लेम थोड़ी सी भी हाई होगी तो ब्रेड हमारी जल जाएगी और ये जो हमारी स्वीट डिश बन रही है उसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें और एकदम लो फ्लेम पे उसे सेक ले। ब्रेड को सेकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, एक से दो मिनट में दोनों तरफ़ से अच्छे से सीख जाएगी।
तो चलिए ब्रेड का काम भी ख़त्म हो चुका है और इस स्लाइस को भी हम संभाल के रख देते हैं दूसरी रेसिपी के लिए। तो चलिए अब पैन को शिफ्ट कर देते हैं बड़ी वाली फ्लेम के ऊपर। और ये देख सकते हो आप कि हमारा दूध का कलर कितना बढ़िया आया है और ये थोड़ा सा गाढ़ा भी हो चुका है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे चीनी। तो चीनी हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसके अंदर ऐड करेंगे। आपको जितना मीठा पसंद है उतनी चीनी आप इसके अंदर ऐड कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम एकदम लो फ्लेम पे फिर से उबलने के लिए छोड़ देंगे ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। चीनी मेल्ट हो रही है तब तक हम यहाँ पे काजू बादाम जो हमने सेक के रखे थे उसे कट कर लेंगे। इसे हमें एकदम छोटे पीसेस में नहीं कट करना है बड़े बड़े पीसेस में कट करना है। तो ये देखिए, दूध भी हमारा अच्छे से उबल चुका है फिर से और शुगर भी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। और अब इसके अंदर डाल देंगे मावा। मावा यानी खोया। आप क्या बोलते हो इसे, मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं तो इसे मावा ही बोलती हूँ। यहाँ पे मैंने तकरीबन 100 ग्राम जितना मावा लिया है और इस दूध के अंदर मैंने इसे ऐड कर दिया है। और अब इस स्पैचुला की हेल्प से मावा को हम इस तरह दबा के इसे दूध के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर मावा डालने से दूध और भी गाढ़ा हो जाएगा और ये जो दूध है हमारा एकदम रबड़ी जैसा बन जाएगा। तो ये देखिए, इसे एकदम लो फ्लेम पे इस तरह हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए, फिर गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। तो ये हमारी रबड़ी बन के एकदम रेडी हो चुकी है। अब इसे असेंबल कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक कांच का बाउल और उसके नीचे डाल दी है मैंने ये जो रबड़ी हमने बनाई थी वो, और उसके ऊपर रख देंगे ब्रेड की स्लाइस जिसे हमने सेक के रेडी करके रखा था। तो इस तरह ब्रेड की स्लाइस को इसके ऊपर रख देना है। ब्रेड की स्लाइस रखने के बाद उसके ऊपर फिर से एक लेयर करेंगे रबड़ी का। तो इस तरह ब्रेड की स्लाइस और रबड़ी के लेयर हमें बनाते जाना है। जितनी भी आपने ब्रेड की स्लाइस बनाई है और रबड़ी बनाई है, इसे इस तरह इसके अंदर सेट कर लें। तो ये देखिए, सब कुछ अच्छे से सेट हो चुका है। और अब इसके ऊपर डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। और ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद उसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से रोज़ पेटल्स। रोज़ पेटल डालने से इसका टेस्ट तो बहुत बढ़िया आता ही है, लेकिन साथ साथ में ये देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो ये देखिए, हमारी स्वीट डिश बनके एकदम रेडी है। कितनी आसानी से और कितनी फटाफट से हमारी डिश बनके रेडी हो चुकी है। लेकिन ये ठंडी होगी तो खाने में और भी मज़ा आएगा। तो इसे मैं रख देती हूँ फ्रिज में। एक्चुअली मैंने इसे फ्रीज़र में रखा है क्योंकि ये फटाफट से ठंडी हो जाए इसीलिए। तो आप चाहो तो फ्रिज में भी रख सकते हो। तो चलिए आधा घंटा के लिए मैंने इसे रख दिया था फ्रीज़र में। और ये देखिए, एकदम ठंडी ठंडी हमारी ये स्वीट डिश एकदम रेडी हो चुकी है। और अब इसके पीसेस कट कर लेते हैं। तो इस तरह उसे स्क्वायर पीसेस में हम कट कर लेंगे।
तो अगर आपके पास भी कल की ब्रेड पड़ी है तो आप भी ये रेसिपी ट्राई कर सकते हो। यकीन मानिए, ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बनी थी और हम सबको तो बहुत ही पसंद आई। इसे देख के कोई कह ही नहीं सकता कि ये बची हुई ब्रेड से बनी हुई एक स्वीट डिश है। देखने में इतनी बढ़िया है और खाने में इतनी लाजवाब। तो आप भी घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए इसे मैंने निकाल लिया है एक प्लेट के अंदर। इसे देखकर तो किसी के भी मुँह में पानी आ जाएगा। तो मेरे मुँह में तो ऑलरेडी पानी आने लगा है तो चलिए मैं इसे टेस्ट करती हूँ कि कैसी बनी है। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट और कितनी टेम्पटिंग लग रही है। यकीन मानिए बहुत ही बढ़िया बनी थी और मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी। तो आप भी घर पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। ओके तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय। जय श्री कृष्ण।